naughty boy 1962 की भारतीय रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है, जिसमें kishore kumar और कल्पना मोहन ने अभिनय किया है। इसका निर्माण और निर्देशन शक्ति सामंत ने किया था। संगीत एस डी बर्मन द्वारा तैयार किया गया था और उनकी सहायता उनके अपने बेटे आर डी बर्मन ने की थी। संवाद व्रजेंद्र गौड़ ने लिखे। प्रीतम एक निर्यात आयात फर्म में बुक कीपर के रूप में काम करता है और उसके पास रहने के लिए छत नहीं है। जब वह आवास की तलाश में जाता है तो उसकी मुलाकात एक दोस्त जगदीश से होती है, जो उसे एक कमरे वाले घर में ले जाता है और उसे अपने कवि वियोगी और भीमसेन के साथ एक कमरा साझा करने देता है। मकान मालकिन के पास अपने सभी किराएदारों के लिए बहुत सख्त नियम हैं। किसी को भी उसकी संपत्ति पर रोमांस करने की अनुमति नहीं है। बरसात के दिन जब प्रीतम दूध खरीदने जाता है तो उसकी मुलाकात एक खूबसूरत लड़की नीना शर्मा से होती है। उनकी छतरियां आपस में उलझ जाती हैं और जब मुक्त हो जाते हैं तो एक दूसरे से बदल जाते हैं। वह उसके घर की तलाश में जाता है और पाता है कि वह अपने मामा, एक प्रकार के संगीत उस्ताद, के साथ रहती है और प्रीतम उसकी कक्षा में अपना नामांकन करा लेता है। प्रीतम और नीना मिलते रहते हैं और एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं। जब नीना की बहन की शादी होने वाली होती है तो वह पूना की यात्रा करती है और तभी प्रीतम को पता चलता है कि उसकी ट्रेन दुर्घटनाग्रस्त हो गई है और उसे मृतकों में से एक के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। दिल टूट गया है और तबाह हो गया है। वह गंभीर रूप से उदास है, जब तक कि उसके सहकर्मियों ने फैसला नहीं किया कि उसे पिकनिक के लिए जाना चाहिए और इससे उसे काफी खुशी मिलती है। इस प्रसन्न अवस्था में वह घर लौटता है और नीना के बिना जीवन जीने का फैसला करता है। तभी नीना वापस लौटती है, पूरी तरह से जीवित, और पाती है कि प्रीतम शोक की स्थिति में नहीं है।